लड़कियां हमेशा भूल जाती हैं, उन्हें भूलने की बीमारी होती है। लड़कियां भूलती क्या हैं? लड़कों को और क्या, लड़के और गलतियां, लड़की ये दोनों चीज़ें भूल जाती हैं। राहुल यार, मुझे भी किसी लड़की से बात करने का तरीका बता। सिंपल है यार, कोई भी लड़की, जैसे किसी लड़की ने पिंक ड्रेस पहनी है तो उसका नाम है पिंकी, तो तुम उसे पिंकी कहकर बुलाना। क्या पिंकी? हाँ पिंकी, मगर उसका नाम तो कुछ और भी हो सकता है। अरे यार, ये सिर्फ उससे बात करने के लिए तुम उसे पिंकी बुलाओगे, फिर वो कहेगी तुम्हें कैसे पता चला कि मेरा नाम पिंकी है, या फिर वो कहेगी तुमसे किसी ने कहा कि मेरा नाम पिंकी है। फिर बस कहना क्योंकि तुमने पिंक ड्रेस पहनी है तो मैंने सोचा तुम्हारा नाम पिंकी होगा। या फिर अगर उसने रेड ड्रेस पहनी है तो फिर तुम उसका नाम लाली कह सकते हो, और अगर उसने नीली ड्रेस पहनी है तो तुम उसे नीलम कह सकते हो। अच्छा, तो लाली और नीलम। तुम्हारे पूछने से पहले बता दूं कि अगर नीली और इससे ज़्यादा मैं और नहीं बता सकता, इससे ज़्यादा तुम अपना दिमाग लगा सकते हो। बस अब इससे ज़्यादा ट्राई तब बताऊंगा जब तुम ये ट्राई कर लोगे। देवी और सज्जनों, मैं हूं अमिताभ बच्चन। देवी और सज्जनों, मैं अमिताभ बच्चन और आप देख रहे हैं कौन बनेगा करोड़पति। आज हमारे साथ हैं केबीसी खेलने जा रहे हैं raulywood। चलिए मैं और आप खेलते हैं कौन बनेगा करोड़पति। पहला सवाल आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर यह रहा। पहला सवाल, क्या मीका को राखी सावंत को किस करना चाहिए था? ए ऑप्शन ए हाँ, ऑप्शन बी नहीं, ऑप्शन सी एक बार फिर से करना चाहिए, या ऑप्शन डी ये काम तो इमरान हाशमी का है। सर इसका जवाब मैं बहुत मुश्किल से दे सकता हूँ। वैसे मेरा ऑप्शन तो थ्री है कि एक बार फिर से करना चाहिए। बिल्कुल सही जवाब। अब आपका दूसरा सवाल आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर यह रहा। आपके नाम में raulywood का मतलब क्या है? ए ऑप्शन पहला जवाब, पहला ऑप्शन, क्या आपका नाम raulywood यानी आप लकड़ का काम करते हैं इसलिए आपका नाम वुड raulywood है, ऑप्शन दूसरा ऑप्शन raulywood मतलब राहुल इन बॉलीवुड। तीसरा ऑप्शन raulywood आपको इससे क्या मतलब, चाहे आपका जो भी नाम हो। या फिर ऑप्शन डी आप अपने काम से मतलब रखिए। सर मेरा जवाब है राहुल इन बॉलीवुड। बिल्कुल सही जवाब, अद्भुत अद्भुत अद्भुत। तीसरा सवाल आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर यह रहा। अगर मैं आपको एक मौका दूं आपकी इच्छा पूरी करने का, तो आप क्या करेंगे? मेरी सीट पर बैठकर मुझसे सवाल करना चाहेंगे? अपने सच्चे प्यार से मिलना चाहेंगे? या फिर मैं इसका उत्तर अपनी मर्जी से दूंगा? बिना सवाल का जवाब के एक करोड़ जीतना चाहेंगे? सर चौथा ऑप्शन तो काफ़ी राइट है सर, मैं इसे ही चुनूंगा और उसके बाद मैं सच्चे प्यार के बारे में सोचूंगा। बिल्कुल सही जवाब दिया आपने और आप जीत चुके हैं पंद्रह हजार रुपये। अब मैं आपको दस हजार के लिए एक और सवाल पूछना चाहूँगा। कोई मिल गया में रोहित से स्पेसशिप से क्या कहा? कोई मिल गया में रोहित से स्पेसशिप से क्या कहा? ए ऑप्शन एक, जादू तेरी नजर खुशबू तेरा बदन। जादू तेरी नजर खुशबू तेरा बदन। दूसरा ऑप्शन, तेरा जादू चल गया। तीसरा ऑप्शन, जादू है तेरा ही जादू जो मेरे दिल पे छाने लगा। या फिर चौथा ऑप्शन, जादू है नशा है मदहोशियां हैं। सर तेरा जादू चल गया। बिल्कुल सही जवाब। इंडिया में सिंगर्स की कमी नहीं है और आप सिंगर्स बनना चाहते हैं। इधर सिंगर्स उधर सिंगर्स, सिंगर के आगे दो सिंगर, सिंगर के दो पीछे सिंगर, सिंगर के बाएं सिंगर, सिंगर के दाएं सिंगर, ऊपर सिंगर नीचे सिंगर, दाएं सिंगर बाएं सिंगर, जिधर भी देखो सिंगर्स ही सिंगर्स। और आप सिंगर बनना चाहते हैं? सर मैंने आपसे कब कहा कि मैं सिंगर बनना चाहता हूँ? मुझे पता चल गया है कि आप सिंगर बनना चाहते हैं। वाह कमाल सर, फिर मुझे आप मौका भी दिलवा दीजिए सिंगर का। वो बाद में देखेंगे, पहले आप पांचवें सवाल का जवाब दीजिए जो आपके लिए पच्चीस हजार रुपए के लिए आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर ये रहा। The whole thing is that के भैया सबसे बड़ा क्या है? ऑप्शन एक, बड़े दिल वाला का दिल, बड़े दिल वाले का दिल। दूसरा नंबर पर गोरखपुर का रेलवे स्टेशन। तीसरा ऑप्शन रुपया और चौथा ऑप्शन कुछ लोगों की जबान, इतनी जबान निकालता है उसे भी आप सबसे बड़ा कह सकते हैं।
सर, वैसे तो सबसे बड़ा रुपया होता है, लेकिन मैं यहाँ पर चौथा ऑप्शन कहना चाहूँगा, कुछ लोगों की ज़ुबान। क्योंकि कुछ लोगों की ज़ुबान बहुत लंबी होती है, इसलिए मैं यही कहना चाहूँगा।
और राहुल जी, ये आपने गलत उत्तर दे दिया। सबसे बड़ा रुपया होता है, क्योंकि आप भी जहाँ रुपये ही जीतने आए हैं। लेकिन अफसोस की बात नहीं, आप फिर भी पच्चीस हजार रुपये जीत कर जा रहे हैं। वेल प्लेड, ताड़ियां हो जाए आपके लिए।